हमारे जीवन में ऐसे कई सारे दिन आते हैं जब हम सोचते हैं कि आज सूरज डले ही नहीं और ये दिन कभी खतम ही ना हुए वेल कुछ लोग लखी होते हैं जिनकी ये विश पूरी होते हैं हम बात कर रहें दुनिया की उन जगाओं की जहां कभी सूरज डुकता ही नहीं imagine कीजिये कि दिन कभी खतम ही नहीं होता और आप नहीं जानते की सोना तो चागना कभी है सोचने में एक दम यूनिक चीज़ है ना तो आज हम बात कर रहेंगे उन कंट्रीज की जहां सूरज कभी डुपता ही नहीं नमबर वन फिल्लेंड एसा देश जहां हजारों नदिया और आइलेंड्स है देश जहां समर में 73 दिन तक सूरज नहीं डुपता फिल्लेंड जो नौर्दन लाइट्स के लिए काफी फेमस है नमबर टू स्वीडन आम तोर पर इस देश में इसके नेबर कंट्री से गर्मी थोड़ी ज्यादा होती है स्वीडन में सन मीडनाइट के आसपास डुपता है और माई की शुरुआत से अगस के अन तक सुबर साड़े चार बजे फीर से उपता है नमबर ट्री अलास्का अलास्का में माई के अन से जुलाई के अन तक सूरज नहीं डुपता है Beautiful and breathtaking winters में इस देश में हमेशा अन्देरा ही रहता है याने की winters में सूरज कभी उखता ही नहीं है अलास्का अपने spectacular glaciers और बरफ से ढखे पहाडों के लिए काफी जाना जाता है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश कैनेडा जिसके कही हिस्से साल पर बरफ से ढखे रहते हैं इन्यविक और नौर्थवेश टेरी टरिस जैसे प्लेसिस में गर्मियों में सूरज लगबग 50 दिन तक कॉंस्टन्टली चमकता रहता है एक खुबसूरत देश आइसलेंड ग्रेट बिटेन के बाद योरोप का सबसे बड़ा आइलेंड है आइसलेंड में 10 माई से जूलाई तक सूरज नहीं डूपता और सबसे आखिर में आर्क्रिक सरकल में सिचुएटेड नौर्वे को लेंड ओफ मिडनाइट सन्वी कहा जाता है माई से जूलाई के अन तक लगबग 76 दिनों तक सूरज नहीं डूपता और इस दोरान दिन में पूरे 20 कंटे सूरज की रोशनी इतनी तेस होती है कि लोगों की चमड़ी तक चल जाती है नौर्वे की स्वालबाड में सूरज 10 अप्रिल से 23 अगस्त तक लगातार चमकता रहता है जिससे कुछ लोगों को स्कीन कैंसर जैसे बीमारी भी हो जाती है इन सब देश में अंदेरा ना होने का कारण है कि इन देशों में एक्स्ट्रिम डेटिटीटीट पर मिडनाइट सून को पोलर डे कहा जाता है एंदेट पोल देमसेल्स देशन राइसे एंद सेट्स ओंली वर्न इच यह अन देएक्मे नोग्स तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक को शेर कर देना और अगली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो